हेलो, आज हम लोग झारखंड के चर्चित स्थल के बारे में बात करने वाले हैं झारखंड के करंट अफेयर्स में। तो चलिए देर न करते हुए क्लास को स्टार्ट करते हैं। 15 नवंबर 2023 ईस्वी को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पर, जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पर कौन से स्थल पर बिरसा मुंडा को पुष्प अर्पित किया? इसका ऑप्शन ए है खूंटी, ये नहीं होगा। ऑप्शन बी है चलकर, ये नहीं है। ऑप्शन सी है दुमका, ये भी नहीं होगा। और ऑप्शन डी है उली हातू। राइट आंसर क्या हो जाएगा? उली हातू। राइट आंसर क्या हो जाएगा? उली हातू में पुष्प अर्पित किए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। झारखंड के किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर स्वतंत्रता सेनानी व चुआड़ विद्रोह के नायक रघुनाथ महतो के नाम पर किया जाएगा? किसके नाम पर? रघुनाथ महतो के नाम पर किया जाएगा। ऑप्शन ए है मुरी, ऑप्शन बी है रांची, ऑप्शन सी है गमहरिया, ऑप्शन डी है चक्रधरपुर। आप लोग कमेंट कर कर बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा मुरी। क्या हो जाएगा? मुरी। रघुनाथ महतो के नाम पर किया जाएगा। ऑप्शन ए है मुरी। इसका राइट आंसर मुरी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दुमका जिले के किस स्थान से आदिम मानव के पद चिन्ह मिले हैं? दुमका में ऐसा कौन सा स्थान है जहां से आदिम मानव का पद चिन्ह मिला है? ऑप्शन ए है जरमुंडी, ऑप्शन बी है महापला पहाड़, ऑप्शन सी है हिजला पहाड़ और ऑप्शन डी है शिव पहाड़। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? महापला पहाड़। महापला पहाड़। दुमका में एक महापला पहाड़ नाम का महाप महापला पहाड़ नाम के स्थान से आदि मानव के पद चिन्ह मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 8 फरवरी 2023 को केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने झारखंड के तीन स्थानों पर सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क, कौन सा पार्क? सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क की स्थापना करने की मंजूरी दी। इनमें से कौन सा स्थान शामिल नहीं है?
ऑप्शन ए है रांची, ऑप्शन बी है जमशेदपुर, ऑप्शन सी है बोकारो, ऑप्शन डी है धनबाद। इसका, इसमें कौन सा स्थान शामिल नहीं है? तो रांची इसमें शामिल नहीं है, बाकी सारा शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, झारखंड के किस शहर में देश के दूसरे सबसे बड़े शिवलिंग की स्थापना की गई है? ऑप्शन ए है रांची, ऑप्शन बी है जमशेदपुर, ऑप्शन सी है बोकारो और ऑप्शन डी है देवघर। हम लोग देवघर को बाबा बासुकी नाथ के नगर के नाम से जानते हैं, लेकिन राइट आंसर देवघर नहीं होगा, राइट आंसर हो जाएगा हमारा रांची। क्या हो जाएगा? रांची। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। डी I E C द्वारा अमृत पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया? अमृत पार्क का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? Tata Motors, Tata Steel, option C है Bokaro steel plant, option D है एच ई सी। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C Bokaro steel plant. Next question की ओर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने झारखंड में कहाँ I F F C O nano urea plant के पांचवें संयंत्र का शिलान्यास किया है? इसका सही आंसर क्या होगा? कमेंट करिएगा। ऑप्शन ए है चतरा, ऑप्शन बी है गिरिडीह, ऑप्शन सी है देवघर, ऑप्शन डी है जामताड़ा। इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Deoghar. Next question की ओर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, झारखंड के किस जिले में पंद्रह करोड़ वर्ष पुराने जीवाश्म को संरक्षित करने और इको टूरिज्म को बढ़ाने के लिए जीवाश्म अभ्यारण्य कहाँ पर खोला गया है? जीवाश्म अभ्यारण्य कहाँ पर खोला गया है? ऑप्शन ए है साहिबगंज, ऑप्शन बी है गोड्डा, ऑप्शन सी है दुमका, ऑप्शन डी है हजारीबाग। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए साहिबगंज। क्या हो जाएगा? साहिबगंज में। हाल ही में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने किस स्थान पर पचास हजार लीटर क्षमता के मेगा डेयरी प्लांट का शुभारंभ किया? कौन से स्थान पर शुभारंभ किया है? ऑप्शन ए है रांची, ऑप्शन बी है हजारीबाग, ऑप्शन सी है साहेबगंज और ऑप्शन डी है, यहाँ पे डी होगा, यहाँ पे डी हो जाएगा, ऑप्शन डी है हमारा गोड्डा। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा साहिबगंज। कहाँ पर स्थापित किया गया है? साहिबगंज में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। भारतीय पुरातत्व विभाग द्वारा झारखंड के किस स्थान से प्राप्त बौद्ध अवशेषों में लिखी लिपि के अध्ययन की योजना बनाई गई है? सोहरा हजारीबाग, देहर हजारीबाग, ऑप्शन सी है चतरा या ऑप्शन डी है ए एवं बी दोनों। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D. Next question देखते हैं। जल शक्ति मंत्रालय द्वारा झारखंड के गुनी गांव को तृतीय नेशनल वाटर अवार्ड में best village panchayat category east zone के लिए चुना गया। यह किस जिले में है? ऑप्शन ए है रांची, ऑप्शन बी है खूंटी, ऑप्शन सी है गुमला, ऑप्शन डी है पलामू। इसका राइट आंसर हो जाएगा option B Khunti. Next question देखते हैं। अमोनियम सल्फेट प्लांट का उद्घाटन कहाँ किया गया है? B S L, E S L, option C है सिंदरी और ऑप्शन डी है सी सी एल। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा B S L. Next question देखते हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बूढ़ा पहाड़ का दौरा करने वाले पहले मुख्यमंत्री बने, यह किस जिले में अवस्थित है? बूढ़ा पहाड़ कौन से जिले में अवस्थित है? ऑप्शन ए है पलामू, ऑप्शन बी है चतरा, ऑप्शन सी है लातेहार, ऑप्शन डी है गढ़वा। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option D Garhwa. Jharkhand के किस जिले में विश्व व्यापार केंद्र का उद्घाटन किया गया? ऑप्शन ए है रांची, ऑप्शन बी है धनबाद, ऑप्शन सी है जमशेदपुर, ऑप्शन डी है देवघर। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए रांची। क्या हो जाएगा? रांची हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने खतियानी जोहार यात्रा, क्या कह रहा है? खतियानी जोहार यात्रा 8 दिसंबर 2022 को किस स्थान से शुरू किया? ऑप्शन ए है गढ़वा, ऑप्शन बी है दुमका, ऑप्शन सी है रांची और ऑप्शन डी है देवघर। कहाँ से शुरू किया? तो ऑप्शन ए गढ़वा से शुरू किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। हाल ही में रोपवे हादसे को लेकर त्रिकूट पर्वत चर्चा में रहा, यह किस जिले में अवस्थित है?
ऑप्शन ए है देवघर, ऑप्शन बी है साहेबगंज, ऑप्शन सी है दुमका और ऑप्शन डी है पाकुड़। यह कौन से ज़िले में अवस्थित है? कमेंट कर कर बताइए। ये देवघर ज़िले में अवस्थित है। कौन सा जिला? देवघर ज़िले में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। केंद्र सरकार ने किस जिले में संथाल परगना का पहला सीएनजी स्टेशन खोला, प्रदूषण मुक्त वातावरण के मांग को देखते हुए? संथाल परगना में टोटल छः जिले आते हैं, ये आपको पता होगा, नहीं पता है तो नोट कर लीजिएगा। ऑप्शन ए है दुमका, ऑप्शन बी है गोड्डा, ऑप्शन सी है पाकुड़, ऑप्शन डी है देवघर। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option D Deoghar. Next question देखते हैं हम लोग। झारखंड में किस स्थान पर पहला कन्वेंशन सेंटर बनाया गया? ऑप्शन ए है रांची, ऑप्शन बी है दुमका, ऑप्शन सी है जमशेदपुर, ऑप्शन डी है धनबाद। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी दुमका। क्या हो जाएगा? दुमका। आशा करते हैं आपको ये करंट अफेयर्स झारखंड का अच्छा लगा होगा और आपके एग्ज़ाम के लिए ये अति महत्वपूर्ण है, कतई जहर है। आप एक बार रिवाइज करके ज़रूर जाएं। एग्ज़ाम में यहाँ से अधिकतर प्रश्न पूछे जाते हैं। हर एग्ज़ाम में Jharkhand JPSC, Jharkhand SSC, Jharkhand SSC CGL, Jharkhand के कोई भी एग्ज़ाम में करंट अफेयर्स पूछे ही जाते हैं। एक बार आप ज़रूर रिवाइज करके जाएं। Thank you. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी और आप चाहते हैं कि इसी तरह आप पढ़ते रहें तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें। Thank you.